हेलो स्टूडेंट्स, मैं रवि रंजन आप लोगों का स्वागत करता हूं magnet brains Hindi medium में, जो आपको प्रोवाइड करता है सातवीं से बारहवीं कक्षा तक के सभी विषयों के कंप्लीट वीडियो कोर्स, और वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट। और ऐसा नहीं कि भाई एक चैप्टर दो चैप्टर आपको फ्री करवाएं और उसके बाद कह दिया जाए भाई बाकियों के लिए सब्सक्रिप्शन लो या फिर कोई चार्ज पे करो तब जाके कंप्लीट वीडियोस मिलेगी। तो भाई ऐसा यहाँ कुछ नहीं है, यहाँ आपको मिलता है best quality content, complete content, और इसके लिए आपको किसी तरह का कोई भी चार्ज नहीं पे करना। भाई ये तो बहुत अच्छी बात। चलो इसी बात के साथ करते हैं आज के सेशन को स्टार्ट। तो आज हम पढ़ने वाले हैं एक बेहतरीन सेशन, और इसमें हम करने वाले हैं वास्तविक संख्या, जो कि आपकी कक्षा दसवीं का पार्ट एक है। और जैसा कि आप लोगों को पता है कि एग्जाम बिल्कुल पहुंच चुके हैं, तो एग्जाम जब आपके सामने है तो क्या चाहिए? तो भाई हम लेके आए हैं last min revision. यानी लास्ट मिनट रिवीजन से तात्पर्य यह है कि अगर आपने अभी तक कुछ नहीं भी पढ़ा है तो भी कोई दिक्कत वाली बात नहीं, क्योंकि यहां पर इस एक वीडियो के अंदर हम पूरे चैप्टर को फुल्ली फिनिश करने वाले हैं। और यहां पर हम हर तरह के पूरे कॉन्सेप्ट भी सीखेंगे और साथ ही साथ आपके एमसीक्यूज और मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो है वो सारे के सारे डिस्कस करने वाले हैं। यानी अगर लास्ट मिनट यानी कि एग्जाम से जस्ट पहले अगर आपने ये चीज पढ़ ली है तो इसका मतलब अब आपको कोई दिक्कत नहीं आने वाली, कोई फर्क नहीं पड़ता कि अगर आपने पीछे नहीं पढ़ा है चाहे पढ़ा है, कोई फर्क नहीं पड़ता। यहां अगर आपने इस वीडियो को सही से देख लिया तो फिर कोई दिक्कत नहीं आने वाली और आपके मार्क्स पूरे भी आ सकते हैं। तो भाई इसके लिए क्या करना है, तो भाई वीडियो को देखना है अंतिम तक बिना स्किप किए हुए, और इस वीडियो को अपने फ्रेंड सर्कल में जरूर शेयर कर देना, जिससे भाई उनको भी इसका फायदा मिल पाए। तो करते हैं सेशन को स्टार्ट और देखते हैं क्या क्या चीजें हैं। तो भाई यहां पे हम देखते हैं सबसे पहले तो भाई सबसे पहले इसका इंट्रोडक्शन यानी कि चैप्टर में क्या क्या चीजें हैं। तो सब चैप्टर में अभी हमें जो पढ़ना है वो चीजें हैं, अभाज्य गुणनखंड के बारे में पढ़ेंगे, और उसके बाद अभाज्य गुणनखंड द्वारा महत्तम समापवर्तक और लघुत्तम समापवर्तक यानी कि एचसीएफ और एलसीएम के बारे में देखेंगे कि भाई अभाज्य गुणनखंड से कैसे निकाला जाता है। उसके बाद हम देखेंगे अंक गणित की आधारभूत परिमेय, भाई अंक गणित का आधारभूत परिमेय क्या कहता है उसके बारे में भी देखेंगे। डन। चलो भाई उसके बाद नेक्स्ट हमारे पास है परिमेय और अपरिमेय संख्या। भाई परिमेय क्या होती है और अपरिमेय क्या होता है और इससे रिलेटेड चीजें क्या होती है, मतलब कैसे कैसे टाइप के क्वेश्चंस बनते हैं, वो सारे चीजें डिस्कस करने वाले हैं। यानी ये पहले सारे फैक्ट पढ़ेंगे, उसके बाद इन सभी पर एमसीक्यूज भी हैं और आपके मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी हैं। डन। तो करते हैं सेशन को स्टार्ट और देखते हैं भाई किस तरीके से कंप्लीट होने वाला है। तो सबसे पहले आते हैं अभाज्य गुणनखंड के बारे में। तो अभाज्य गुणनखंड होता क्या है? तो अभाज्य गुणनखंड का मतलब यह है कोई भी संख्या, जैसे कि मैंने लिखा 96 लिख दिया, तो भाई इसके अभाज्य गुणनखंड का मतलब इसके गुणनखंड कुछ इस तरीके से हमें निकालने हैं, जिसके अंदर छियानवे लिखा और दो से अगर मैं काटता हूं तो कितना आ रहा है, तो ये 48 आ गया। भाई दो से किया तो कितना है, तो ये 24 आ गया। फिर दो से किया तो भाई 12 आ गया, दो से किया तो 6 आ गया, और दो से किया तो भाई तीन आ गया, और तीन से किया तो एक आ गया। भाई ये चीज आ रही है, यानी इसके अभाज्य गुणनखंड, अभाज्य संख्या कौन सी थी, तो वह संख्या जो सिर्फ अपने आप से कटती है और किसी से नहीं कटती।
यानी कि भाई ऐसी संख्या से ही हमें यहां पर भाग करना है। तो यहां पर भाई दो दो लिया, दो अभाज्य संख्या ही होता है, और फाइनली लास्ट में तीन आया है। डन। तो यहां पर हम देख पा रहे हैं इस छियानवे का अभाज्य गुणनखंड क्या है, तो दो और दो कितने हैं, तो एक दो तीन चार पांच, तो दो की घात पांच आ गया और गुणे में तीन आ गया। ये इस संख्या के अभाज्य गुणनखंड हो गया। और इसी तरीके से और भी बहुत से नंबर्स होते हैं, उनको आप इस तरीके से आराम से क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हो। बस एक चीज याद रखना कि यहां पर संख्या सिर्फ वही लेनी है जो अभाज्य हो। और अभाज्य कौन सी संख्या है, तो अभाज्य संख्या वह संख्या होती है जो सिर्फ अपने आप से कटे और एक से कटे, उसके अलावा किसी से नहीं। फॉर एग्जांपल भाई स्टार्ट करते हैं, दो होता है, तीन होता है, पांच है और सात है, फिर उसके बाद ग्यारह है, इस तरह से चलता जाता है। भाई इसमें आप नौ नहीं ले सकते क्योंकि वो तीन से कट जाता है, ठीक है, छह नहीं ले सकते क्योंकि वो दो और तीन दोनों से कट जाता है। तो भाई ऐसी संख्या नहीं लेनी। ये संख्या देखो किसी से नहीं कट रहे, ऐसे ही ये बढ़ते बढ़ते जाएगा और इन्हीं से आप इसको विभाजित करोगे और जो इसके गुणनखंड आएंगे वो अभाज्य ही आएंगे, इसलिए इसे अभाज्य गुणनखंड कहा जाता है। डन, कोई दिक्कत नहीं, स्क्रीनशॉट लो। चलते हैं नेक्स्ट पे और देखते हैं अगला पार्ट क्या कहता है। अगला हमें कुछ ऐसा कह रहा है कि एचसीएफ और एलसीएम हमें ज्ञात करना है, यानी कि महत्तम समावर्तक और लघुत्तम समावर्तक, और वो भी कैसे, तो अभाज्य गुणनखंड की हेल्प से। तो हम क्या करते हैं, पीछे वाले कॉन्सेप्ट को यहां पर उठाया हमने, भाई ये चीज हमारे पास आ गया है। ओके, अब उसके बाद क्या करते हैं, तो भाई इसके बाद मैं लिख देता हूं यहां पर क्या, तो भाई यहां पर मैंने लिख दिया है एक सौ अट्ठाईस लिख दिया है, भाई एक सौ अट्ठाईस लिख दिया है। अब इसके बाद इसका भी अभाज्य गुणनखंड अगर मैं निकालूं तो भाई किस तरीके से होगा, तो भाई इसके अभाज्य गुणनखंड की अगर मैं बात करता हूं तो भाई यहां पर ये दो से होगा, तो कितना आ गया, चौंसठ आ गया, और दो से किया तो बत्तीस आ गया, फिर दो से किया तो भाई सोलह आ गया, फिर दो से किया तो चार आठ आ गया, फिर दो से किया तो चार आ गया, दो से किया तो दो आ गया, दो से किया तो एक आ गया, सारे दो से ही कट रहे हैं। और दो कितने आए हैं, तो एक दो तीन चार पाँच छः सात, भाई दो की घात सात, यानी कि एक सौ अट्ठाईस को सॉल्व करने के लिए मैंने दो की घात सात लिख दिया। डन। ये हमारे पास क्या है, दो अलग अलग संख्याएं हैं, उनके अभाज्य गुणनखंड आ गए। क्वेश्चन मतलब ये कॉन्सेप्ट कह रहा है कि अभाज्य गुणनखंड हम के द्वारा हमें महत्तम समावर्तक और लघुत्तम समावर्तक यानी एचसीएफ और एलसीएम निकालना है। तो भाई अभाज्य गुणनखंड तो आ गए, अब मैं देखता हूं भाई इसका एचसीएफ कैसे निकलेगा, भाई छियानवे और एक सौ अट्ठाईस का एचसीएफ कैसे निकलेगा, और साथ में भाई एलसीएम कैसे निकलेगा, इस पर बात इस बात पर भी चर्चा होगी। ये भी बहुत सिंपल कैसे, तो भाई एक चीज याद रखना, अगर आपको एचसीएफ निकालना है तो इसके अभाज्य गुणनखंड में जो सेम है उसको देखो, सेम कौन सा है, तो दो वाला सेम है, और दो वाले सेम में जो कम घात वाला है, कम घात वाला कौन सा है, तो भाई दो की घात पांच है, तो यानी इसका एचसीएफ जो आ गया वो दो की घात पांच आ गया, भाई दो की घात पांच इसका एचसीएफ आ गया। ये होता है अभाज्य गुणनखंड द्वारा आपका एचसीएफ ज्ञात करना। तो यह भाई एचसीएफ होता क्या है, तो ऐसे ऐसी बड़े से बड़ी संख्या जो दोनों को विभाजित कर दे, दोनों को विभाजित कर दे उसे कहते हैं एचसीएफ, यानी हाईएस्ट कॉमन फैक्टर, ये चीज होता है। डन। तो यहां पर दो की घात पांच है जिससे हम छियानवे को भी भाग कर सकते हैं और साथ साथ में 128 को भी कर सकते हैं। डन, कोई दिक्कत नहीं। चलो भाई, अब उसके बाद इसकी बात करते हैं एलसीएम। तो एलसीएम में क्या करना होता है, तो एलसीएम जैसे इसमें छोटा वाला लिया, इसमें क्या करते हैं बड़ा वाला। तो यहां पर दो की दो सेम है तो भाई बड़ी वाली कौन सी है, दो की सात है, ये लिखोगे। उसके साथ जो चीज नहीं है, जो चीज भाई एक्स्ट्रा में तीन इस पर, इसके पास इस पर नहीं है, जब इसके पास है तो उसको लिखना पड़ेगा। तो यहां पर भाई ये तीन आ गया, ठीक है, ये चीज आ चुका है, क्योंकि हमें पता है अगर मैं तीन यहां लिखूं तो तीन की घात शून्य होगा, क्योंकि वो एक होता है। अब देखिए सेम है, ज्यादा वाला कौन सा है, तो ये ज्यादा वाला है, तो हमने ज्यादा वाले को उठाकर यहां पर रखा, यानी एलसीएम में ज्यादा वाले को लिखते हैं, एचसीएफ में कम वाले को। इस तरह से आप अभाज्य गुणनखंड की हेल्प से एचसीएफ एलसीएम निकाल सकते हो। डन, कोई दिक्कत नहीं। चलो भाई ठीक है, तो भाई इसका स्क्रीनशॉट ले लो। चलते हैं नेक्स्ट पे और देखते हैं अगला पार्ट क्या कहते हैं। तो नेक्स्ट में हम देखते हैं भाई अगला है अंक गणित के आधारभूत परिमेय, यानी फंडामेंटल थ्योरम ऑफ अर्थमेटिक्स। ये क्या होता है, तो इसकी बात हम करें तो भाई ये कहता है कि कोई भी अगर भाज्य संख्या है, तो भाज्य संख्या की बात अगर मैं करता हूं तो जैसे कि मान लो पंद्रह है, ठीक है, तो अगर हमारे पास पंद्रह है तो इस ये अगर कोई भी भाज्य संख्या है तो उसके अभाज्य गुणनखंड होंगे ही होंगे। और वो कैसे होंगे, तो हमें पता है इसको मैं तीन गुने में पांच लिख सकता हूं, और यानी कि इसको जब गुणनखंड किए गए इसके, तो भाई तीन और पांच तीनों क्या है, तीन और पांच क्या है, अभाज्य संख्या है, इसका गुणनखंड जो है पंद्रह के बराबर है। अब ये अंक गणित के आधारभूत परिमेय कहता है कि कोई भी भाज्य संख्या है उसके अभाज्य गुणनखंड होंगे, भाई बिल्कुल होंगे, और तथा वो अद्वितीय होंगे, यानी कि भाई वो सिंगल होंगे। यानी कहा जाए भाई तीन और पांच के अलावा और कुछ नहीं हो सकता, ज्यादा से ज्यादा आप इसका कर सकते हो पांच गुने तीन कर दोगे। तो क्रम को अगर ना देखा जाए तो उस कंडीशन में अभाज्य गुणनखंड के अंदर हम एक ही एक ही पेयर बना सकते हैं, यानी कि अभाज्य संख्या जो जो गुणनखंड बनेंगे वो एक जैसे ही बनेंगे हमेशा। डन, इतनी सी बात ये कहता है। ओके, चलते हैं नेक्स्ट पे और देखते हैं अगला अगली चीज क्या है। हाँ जी, तो अगला कहता है भाई परिमेय और अपरिमेय संख्या की बात करते हैं। तो भाई मैं अगर बात करता हूं परिमेय संख्या, तो भाई मैं अगर परिमेय संख्या को लिखता हूं भाई परिमेय संख्या, तो परिमेय संख्या की अगर मैं बात करूं तो ये होता है किस अकॉर्डिंग, तो ये हमेशा p बटे q के रूप में होता है, ठीक है, ये हमेशा p बटे q के रूप में होता है, और इसके अंदर q कभी भी शून्य के बराबर नहीं होता, कभी कभी भी नीचे संख्या जीरो नहीं होती, क्योंकि वो अगर नीचे जीरो आ गया तो वो नॉट डिफाइन चला जाएगा, अनंत पे चला जाएगा। ओके चलो, और साथ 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 क्या होता है, तो भाई p और q जो होते हैं ये आपके पूर्णांक होते हैं। P और q क्या है, तो भाई ये पूर्णांक है, भाई ये इंटीजर होते हैं, पूर्णांक होते हैं। डन, कोई दिक्कत नहीं। तो यहां पर ये बात होती है परिमेय की। और फॉर एग्जांपल क्या, तो कोई भी नंबर उठा के देख लो भाई, कोई भी नंबर जैसे दो लिखा, 2.5 लिखा, और भाई दस बट तीन लिखा, और इसको भाग करोगे तो तीन पॉइंट तीन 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 चलता जा रहा है, ये भी हो गया, तो इस तरह की चीजें हो गई, ठीक है। चाहे वो माइनस में हो गया, माइनस दो पॉइंट पांच इस तरह के हो गए, तो ये सारे के सारे परिमेय संख्या होते हैं। अब उसके बाद आता है भाई अपरिमेय संख्या क्या होती है। भाई सब तो परिमेय दिख रही है, तो अपरिमेय क्या होती है? तो अपरिमेय की बात की जाए तो अपरिमेय संख्या, अपरिमेय अपरिमेय संख्या की मैं बात करता हूं तो जैसे कि आपके पास है रूट दो, रूट तीन, तो ये क्या है, तो ये संख्याएं जो होगी इसका प्रॉपर सॉल्यूशन नहीं निकल पाएगा, सॉल्यूशन निकलेगा लेकिन जैसे कि रूट तीन के मान की बात करूं भाई, तो रूट तीन का मान क्या होता है, तो वन पॉइंट सेवन थ्री टू और इसके बाद उल्टा फुल्टा नंबर आता जाता है और वो कभी खत्म नहीं होता और कभी रिपीट भी नहीं होता। जैसे यहां पर देख पा रहे हैं दस बटे तीन को भाग करते तीन पॉइंट तीन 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 चलता जा रहा है, मतलब रिपीटेशन हो रहा है, हर बार रिपीट होता जा रहा है, ठीक है। लेकिन अगर वो रिपीटेशन ना हो और खत्म भी ना हो तो उसे अपरिमेय संख्या कहा जाता है। और ये फैसिलिटी कहाँ अवेलेबल है, तो ये सिर्फ आपके रूट दो में है, रूट तीन में है, रूट पांच में है। यानी कि रूट में जो संख्याएं होगी वो कभी भी पूर्ण वर्ग मत रखना। जैसे कि रूट के अंदर आपने रख दिया चार, तो चार तो हमें पता है दो का वर्ग होता है और वर्ग से रूट कट जाएगा और ये दो आ जाएगा। तो अगर पूर्ण वर्ग रखोगे तो वो कट के परिमेय संख्या बन जाएगा। लेकिन अगर पूर्ण वर्ग नहीं है, उसके अलावा कोई भी नंबर आ जाता है, ठीक है, तो उस कंडीशन में वो अपरिमेय संख्या आएगा। और साथ ही साथ एक आपको पाई भी मिलेगा। पाई की बात करें तो पाई क्या होता है, तो ये आपका परिमेय संख्या, सॉरी अपरिमेय संख्या होता है। लेकिन एक चीज याद रखना, पाई का ही मान होता है क्या, तो पाई का मान होता है बाईस बटे सात और ये आपका परिमेय संख्या में आता है। पाई का मान बाईस बटे सात परिमेय में आता है और भाई पाई जो है वो अपरिमेय में आता है। डन भाई। तो पाई अगर पाई अगर अपरिमेय में है, बाईस बटे सात परिमेय में, ऐसा क्यों? इसलिए क्योंकि ये पाई की का, पाई की जो वैल्यू है ये लगभग मान होता है, एग्जैक्ट नहीं होता, ठीक है। इसकी जो वैल्यू होती है थ्री पॉइंट फोर वन थ्री इस तरह से होता है। तो ये चीज़ आपकी चलती जाती है थ्री, तो पाई का वही मान होता है और वो कभी खत्म भी नहीं होता और कभी रिपीट भी नहीं होता, ठीक है। तो इसलिए पाई को भी हम अपरिमेय संख्या में रखते हैं। डन, इतनी बात कंफर्म। यानी अब आप परिमेय और अपरिमेय में अंतर स्पष्ट कर पा रहे हो। और एक और चीज याद रखना, अगर आपसे कभी भी कहे कि भाई कोई संख्या लिखो, अपरिमेय संख्या लिखो, रूट में नहीं वैसे ही अपरिमेय संख्या लिखो, तो बिना रूट के अगर आपको अपरिमेय संख्या लिखने के लिए कभी भी कहे तो एक बिल्कुल इजी सा ट्रिक है। जैसे कि क्वेश्चन बन जाते हैं कि भाई दो और तीन के बीच में, भाई दो और तीन के बीच में कोई अपरिमेय संख्या लिखो। अब रूट में आप ढूंढते रहोगे क्या लें क्या लें क्या लें, लेकिन यहीं पर अगर मैं कहूं कि भाई इसको नंबर में ही लिख सकते हैं तो कैसे, तो मैंने लिखा 2.5, ये इनके बीच में है, लेकिन इसके बाद क्या लिखेंगे भाई 0 1 0 0 1, तीन बार 0 1, इस तरह से लिखते जाओ ना, ये अपरिमेय संख्या ही ना रिपीट हो रहा है ना खत्म हो रहा है, तो ये अपरिमेय संख्या हो गया। तो इस तरह से आप किसी के भी बीच में अपरिमेय संख्या आराम से निकाल सक-, निकाल सकते हो। डन, कोई दिक्कत नहीं भाई, ऐसे क्वेश्चंस आते हैं और आप आराम से कर लोगे। चलते हैं नेक्स्ट पे, अब देखते हैं अगली बात क्या है।
तो आगे यहाँ पर भाई कुछ हमारे पास एमसीक्यूज जो क्वेश्चन है, बहुविकल्पीय प्रश्न है, उसको हम देखने वाले हैं, जो कि आपके एग्जाम में मोस्टली पूछे जाते हैं। तो इस चैप्टर से रिलेटेड जो मोस्ट इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज है वो हम यहाँ पर डिस्कस करने वाले हैं, जिससे आपका चैप्टर भी फुल्ली रिवाइज हो जाएगा। तो यहाँ पर भाई दिख पा रहा है हमें क्या चीज है, तो भाई रूट तीन बटे रूट बारह क्या है इसमें से, क्या वो परिमेय है, क्या अपरिमेय है, क्या प्राकृतिक या अभाज्य है। अभी थोड़ी देर पहले हमने बात की थी कि रूट तीन मतलब रूट में अगर कोई संख्या पूर्ण वर्ग होगा तब तो परिमेय बन जाएगा, अदरवाइज वो अपरिमेय रहेगा। तो इसमें क्या देखें भाई, क्या ये हो रहा है, तो यहां से आप देखोगे और इसको लगा दोगे भाई अपरिमेय पे और आपका हो जाएगा गलत। तो इससे कैसे बचा जाए, तो भाई यहां पर देखिए ना, रूट तीन आपके सामने है, बटे में रूट बारह है, तो क्या इसको पूरे में रूट लिख सकते हैं, तो भाई बिल्कुल लिख सकते हैं। अब तीन चौक बारह हो गया, यानी कि अब ये बचा एक बटे में रूट चार बचा। रूट चार क्या होता है, तो भाई पूर्ण वर्ग होता है। अब रूट चार पूर्ण वर्ग है तो ये क्या आ गया, तो एक बटे दो हो गया। अब बताइए ये क्या आएगा, तो ये तो परिमेय संख्या आएगी, यानी इससे हमारा फर्स्ट ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट आता है। भाई क्या फर्स्ट ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट आता है, आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हो। यहां पर ऐसे क्वेश्चनों में आप गलती कर देते हो, लेकिन अब नहीं करोगे गलती भाई, अब बिल्कुल गलती नहीं होगी। तो भाई इसका आप स्क्रीनशॉट लो। चलते हैं नेक्स्ट पेज को हम चेक करते हैं, तो बिल्कुल ठीक है, नो प्रॉब्लम। ओके, चलते हैं नेक्स्ट पे और देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या कहता है। अगला क्वेश्चन कुछ ऐसा कहता है कि रूट दो जो है वो क्या है, वो परिमेय है कि अपरिमेय है कि प्राकृतिक है या इनमें से कोई भी नहीं है। तो हमने अभी देखा था, अभी पढ़ा था कि भाई रूट के अंदर कोई भी अगर अगर पूर्ण वर्ग नहीं आता, जैसे कि दो पूर्ण वर्ग नहीं है, तो ये अपरिमेय संख्या होगा, यानी आप बिल्कुल सही हैं, यानी कि भाई सेकंड ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट आता है। ओके, अपरिमेय संख्या आ जाएगा, डन, कोई दिक्कत नहीं। चलो भाई, तो इसका स्क्रीनशॉट भी ले लिया होगा, तो भाई इसको मैं चेक करता हूं, तो बिल्कुल ठीक। चलते हैं नेक्स्ट पे और देखते हैं अगला। तो भाई अगले क्वेश्चन की बात करें तो ग्यारह बटे पंद्रह का दशमलव प्रसार होता है। भाई ग्यारह बटे पंद्रह का दशमलव प्रसार क्या होगा उसको हमें देखना है। तो भाई यहां पर एक चीज देखिए भाई, ग्यारह बटे पंद्रह की हम बात करते हैं तो यहां पर दशमलव प्रसार, तो दशमलव प्रसार के लिए एक छोटी सी बात और बता देता हूं मैं क्या। तो दशमलव प्रसार में एक चीज हमें देखा जाता है कि भाई कोई भी संख्या, यही बात मैं एक्सप्लेन करके आपको बता देता हूं, कोई भी संख्या p बटे q की फॉर्म में है, मान लो p बटे q की फॉर्म में कोई भी संख्या है, और अगर q जो है, q मतलब नीचे वाली संख्या दो की घात n और पांच की घात m, यानी दो और पांच का ही गुणनखंड है। क्या भाई, सिर्फ दो और पांच का ही गुणनखंड है। तो उस कंडीशन में अगर ये q जो है दो और पांच का गुणनखंड है, तो उस कंडीशन में इसे कहा जाएगा, इसका जो दशमलव प्रसार होगा वो शांत होगा। भाई क्या होगा, शांत होगा, डन। और अगर q का मान जो है वो दो और पांच के अलावा तीसरा कुछ आ जाए, <coughs> तीसरा कुछ आ जाए, अच्छा इसमें भी एक और चीज बता दूं, या फिर दो और पांच हो या सिर्फ दो हो, ठीक है, या सिर्फ पांच हो, भाई दो और पांच हो या सिर्फ दो हो या सिर्फ पांच हो, तो इस सारी कंडीशन में ये शांत कहलाएगा। लेकिन जैसे ही कोई भी तीसरा पर्सन आता है, यानी कि कोई भी संख्या अलग से आ जाए, मान लो कि तीन की घात दो आ जाए या तीन की घात एन आ जाए या फिर कुछ भी आ जाए इन दोनों के अलावा, ठीक है, <coughs> तो उस कंडीशन में ये हो जाएगा अशांत। क्या हो जाएगा, अशांत हो जाएगा।
इसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं, तो शांत और अशांत बिल्कुल क्लियर हो गया है। अब यहाँ पर इस क्वेश्चन के अकॉर्डिंग देखते हैं भाई क्या ये शांत है क्या अशांत है। तो मैंने यहाँ पर देखा तो ये ग्यारह बटे पंद्रह है और नीचे भाई किसकी बात करें तो भाई क्यू को ही चेक करना है, ऊपर वाले से कोई लेना देना नहीं। तो भाई इस कंडीशन में हम क्या लिखेंगे, तो ये आएगा ग्यारह बटे में पंद्रह को हम लिख सकते हैं तीन गुने में पांच लिख सकते हैं। अब देखिए क्या भाई नीचे क्या आया, तीन आ गया। अब ये तीन आ गया, इसका मतलब भाई कुछ अलग चीज आ गई, अलग आ गई अगर, तो उस कंडीशन में अशांत हो जाएगा, अशांत हो जाएगा। तो इस कंडीशन में हम यहाँ पर लिखेंगे इसके जो दशमलव प्रसार है वो अशांत होगा और ये क्वेश्चन यहाँ पर समाप्त होता है। आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हो। चलते हैं नेक्स्ट पे और देखते हैं अगला क्वेश्चन किस टाइप का है। अच्छा, इसको चेक किया तो बिल्कुल ठीक है। और भाई नेक्स्ट ये कह रहा है कि पाई किस प्रकार की संख्या है, फटाफट आंसर, पाई किस प्रकार की संख्या, तो भाई बिल्कुल सही, पाई जो है वो अपरिमेय संख्या है। तो भाई हमने अपरिमेय पे टिक मारा और बात ये खत्म करी। ओके डन। और याद रखना पाई तो अपरिमेय है जैसा अभी बताया था, लेकिन बाईस बटे सात जो होता है वो परिमेय होता है। क्या होता है भाई, परिमेय होता है, याद रखना। डन, चलो भाई ठीक है। अब इसके बाद भाई इसको मैंने इरेज किया और चलते हैं नेक्स्ट पे। अच्छा, इसको चेक भी कर लेते हैं। इसको चेक किया तो बिल्कुल ठीक है, नो प्रॉब्लम। अब इसको इरेज कर दिया और आते हैं नेक्स्ट पे। अगला क्वेश्चन क्या कहता है, तो भाई ये कह रहा है दो परिमेय संख्याओं के बीच कितने परिमेय संख्या हो सकते हैं। मान लो दो परिमेय संख्या मैंने कह दिया, दो और तीन है, इसके बीच में कितनी परिमेय संख्या हो सकती है। तो इसके बीच की बात की जाए तो 2.1 हो सकता है, 2.2 हो सकता है, ठीक है, और कहा जाए 2.12 भी हो सकता है, 2.123 भी हो सकता है, यानी बहुत सारे हो सकते हैं, यानी कितने अनंत हो सकते हैं। यानी कि यहां पर कहेंगे भाई अनंत संख्याएं दो संख्याओं के बीच में रखे जा सकते हैं। ओके, क्योंकि पॉइंट में तो बहुत सारे नंबर हो सकते हैं, पॉइंट बढ़ाते जाओ संख्या बढ़ती जाएगी, बहुत सारी चीजें होती जाएगी, लेकिन सबके सब जो रहेंगे वो दो और तीन के बीच में रहेंगे, क्योंकि सब दो पॉइंट में चल रहे हैं, यानी दो से ज्यादा है और तीन से कम है। डन, चलो भाई ठीक है, तो यहां पर अनंत पे आ गए हैं, इसको चेक किया तो बिल्कुल ठीक। आते हैं नेक्स्ट पे और देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या कहता है। तो अगला क्वेश्चन कुछ ऐसा कह रहा है कि तीन प्लस में दो रूट पांच एक संख्या है। भाई तीन प्लस दो रूट पांच एक संख्या है, तो ये कैसी संख्या है, परिमेय, अपरिमेय, अभाज्य, प्राकृतिक, कैसी है। तो यहां पर देखा जाए तो ये वाली तो ये वाला भाई ये तो आपका परिमेय है, ये भी परिमेय है, लेकिन ये रूट पांच आ गया। रूट पांच क्या होगा, तो रूट पांच तो अपरिमेय संख्या होता है, तो याद रखना अपरिमेय में अगर कोई परिमेय को गुणा करते हो तो वो अपरिमेय ही कहलाएगा, और उस अपरिमेय में कुछ भी परिमेय जोड़ते हो तो भी वो अपरिमेय ही कहलाएगा। यानी कि इसका ऑप्शन नंबर एक बिल्कुल करेक्ट आता है, जो कि अपरिमेय संख्या है। ओके, चलो भाई तो चेक कर लेते हैं, तो बिल्कुल ठीक, नो प्रॉब्लम। ओके, तो भाई यहां पर चीजें आपके मैं दोबारा बता दूं, ये last min revision जो आपका चल रहा है आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, तो यहां पर आपके बेहतरीन बेहतरीन क्वेश्चन डिस्कस किए जाएंगे। ज्यादा लंबी वीडियो नहीं होगी, हो सकता है वन एंड हाफ आवर की तक की हो जाए, लेकिन इस, इस छोटे से टाइम इंटरवल में हर एक चीज पूरा ब्रीफली एकदम एक्सप्लेन फॉर्म में आपको समझाया जाएगा, यानी उसके बाद आपको किसी चीज की कोई जरूरत नहीं पड़ेगी। ओके, ये फुल्ली फाइनली रिवीजन है आपका। ओके, तो भाई इसको जरूर आखिर तक देखना और, और भाई अपने फ्रेंड सर्कल में भी जरूर शेयर कर देना और फटाफट लाइक तो कर ही दो। ओके, चलो भाई ठीक है, तो आते हैं नेक्स्ट पे।
तो भाई अगले की बात करते हैं तो यहाँ पर क्वेश्चन कुछ ऐसा कहता है कि ये क्या है, ये परिमेय है, अपरिमेय है, सॉरी अपरिमेय है, पूर्णांक है, परिमेय है, या इनमें से कोई भी नहीं है। तो भाई यहाँ पर हम देख पा रहे हैं ये ऊपर बार का मतलब क्या होता है, तो बार के मतलब की अगर मैं बात करूं तो 11.23 है और उसके बाद ये 5 6 4 है। अब ऊपर बार का मतलब फिर से 5 6 4 होगा, फिर से 5 6 4 होगा, तो यही चीज चलता है, मतलब रिपीटेशन। अब जब रिपीटेशन है, बार बार रिपीट होता जा रहा है, तब तो ये परिमेय की कैटेगरी में आ गया, यानी कि ये आपका किसमें आ जाएगा, तो भाई एक परिमेय संख्या है और थर्ड ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट आता है, यानी आपको जहां ऊपर बार दिख जाए वो परिमेय संख्या में ही आएगा। ओके चलो भाई तो इसको चेक करते हैं, तो ये बिल्कुल ठीक है, नो प्रॉब्लम। चलते हैं नेक्स्ट पे और देखते हैं अगला क्वेश्चन कैसा है, उसको भी करेंगे बेहतरीन तरीके से सॉल्व। हाँ जी, तो नेक्स्ट हमारा प्रश्न नंबर आठ कुछ ऐसा कहता है कि तीन गुने में सॉरी बत्तीस गुने दो गुने पांच है और बत्तीस गुने बाईस गुने पांच का महत्तम समापवर्तक, यानी कि इसका एचसीएफ ज्ञात करना है भाई, एचसीएफ ज्ञात करना है। अब मैं इसी को थोड़ा सा लिखता हूं तो बत्तीस को लिखा जाए तो दो दूनी चार दूनी आठ दूनी सोलह दूनी बत्तीस, दो की घात पांच होता है। अब दो की घात पांच बत्तीस है, भाई यहां पर मैं लिखता हूं भाई बत्तीस गुने में दो गुने में पांच है, इसे लिखा जाता है दो की घात पांच ये है और, और ये भी दो की घात एक है, तो ये हो जाएगा दो की घात छह गुने में पांच आ गया, इसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं। सेकंड की बात करते हैं यहां पर, तो ये भी दो की घात पांच है, ठीक है, और इसको लिख सकते हैं दो गुने में ग्यारह लिखा जा सकता है, यानी इसमें भी दो है, इसको सात होगा तो ये कितना हो जाएगा भाई, मैं यहां लिखता हूं पहले बत्तीस, यहां पर लिखा भाई बत्तीस गुने में बाईस गुने में पांच है, इसको लिखा जाता है बत्तीस को दो की घात पांच और ये भी दो आ जाएगा, मतलब दो की घात छह गुने में ग्यारह गुने में पांच, भाई ये चीज हमारे पास आ गई है। अब क्वेश्चन में कहा गया है इसका एचसीएफ ज्ञात करना है, तो एचसीएफ, तो भाई मुझे इसको गुणा करने की कोई जरूरत नहीं, इसमें से जो जो चीजें आपको कॉमन दिख रही है वो देख लो। भाई कॉमन क्या, तो दो की घात छह सेम है दोनों में और पांच भी सेम है दोनों में, भाई सेम है। अब जब सेम है तो उसको उठा के यहाँ पर रखा, यानी कि दो की घात छह और गुने में पांच आएगा और ये इसका एचसीएफ है। और भाई ऐसे तो आंसर नहीं है, आंसर को ढंग से निकालना पड़ेगा, तो क्या आएगा दो दूनी चार दूनी आठ दूनी सोलह दूनी बत्तीस दूनी चौंसठ, चौंसठ आ रहा है ये चीज, और चौंसठ पंचे कितना होता है तो तीन सौ बीस होता है, तो यहाँ पर लिखा चौंसठ पंचे तीन सौ बीस, और इसका मतलब भाई फर्स्ट ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट आता है, भाई फर्स्ट ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट आता है, इसको चेक किया तो ये बिल्कुल ठीक है, नो प्रॉब्लम। तो भाई इसका भी आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए, क्वेश्चन समाप्त होता है। चलते हैं नेक्स्ट पे और देखते हैं अगला क्वेश्चन कैसा है। यहां पर क्वेश्चन कुछ ऐसा है कि दो की घात तीन <clears throat> बटे में दो की घात तीन गुने में पांच का वर्ग, भाई ये चीज है। अब भाई कहा गया इसका दशमलव प्रसार हमें बताना है, तो भाई एक चीज याद रखना, बड़ा सिंपल सा, इसको गुणा भाग करने की जरूरत नहीं है, कहीं आप गुणा भाग करने लग जाओ तो बहुत ज्यादा लेंथी हो जाएगा। इसके लिए क्या करना है आपको, दो की घात तीन है बटे में दो की घात तीन गुने में पांच का घात दो है, ठीक है। आप क्या करना, नीचे दो और पांच अगर आपको दिख रहा है तो इसकी घात को बराबर करना है। बराबर कैसे होगा, तो भाई पांच की घात दो है तो इसको तीन चाहिए होगा, क्योंकि इधर तीन है ये भी तीन चाहिए। तो हम क्या करेंगे यहां पर, तो यहां पर भाई एक चीज कर देते हैं, एक तो पांच से गुना कर सकते हैं दोनों ऊपर नीचे, तब ये पांच के तीन बराबर होगा। या फिर और सिंपल चीज क्या है, तो भाई एक दो से, यहां से <coughs> याद रखना एक दो से, यानी कि मैं इसको दो की घात तीन को क्या लिख सकता हूँ, ये माइंड में रखना, दो की घात दो का वर्ग हो जाएगा। अब इसको भी लिख सकते हैं क्या, दो गुने में दो का वर्ग हो जाएगा, ऐसा किया जा सकता है बिल्कुल। ओके, अब यहां से दो से काट दिया तो ये हो गया, यानी ऊपर सिर्फ चार है और नीचे पांच का वर्ग और दो का वर्ग है। और यानी एक चीज देखना, अगर दोनों पे सेम पावर है और पांच और दो है तो जितनी पावर उतने जीरो, यानी कि एक के साथ दो जीरो आ गया, इसको भाग करेंगे तो ये आएगा जीरो पॉइंट में, इससे दो पे पॉइंट यानी कि जीरो फोर, भाई ये आएगा, भाई क्या आएगा जीरो पॉइंट जीरो फोर। तो याद रखना नीचे की पावर को बराबर करना है। एक दो दूसरा मेथड बता रहा था वो भी बता ही देता हूं मैं। दो की घात तीन और दो की घात तीन गुने में पांच था, यही चीज थी, ठीक है। अगर इसमें मैं करूं भाई पांच का वर्ग था, इसमें करूं पांच से ऊपर गुना पांच से नीचे भाग, ठीक है, इधर कर दिया तो इसको हम देख पा रहे हैं भाई दो दूनी चार दूनी आठ पंचे चालीस आ गया। और नीचे की बात हम करते हैं तो ये क्या है, दो की घात तीन है और गुने में पांच की घात तीन है, फिर से पावर सेम हो गई है, ठीक है। और इसको अगर मैं करता हूं तो 40 बटे में घात तीन है, यानी एक के बाद तीन जीरो, अब भाग करोगे तो इससे तीन के बाद तरफ लेफ्ट में पॉइंट, यानी zero point zero four zero आएगा। ये चीजें सेम ही है, लास्ट में जीरो का कोई मतलब नहीं होता, यानी कि इसको ऐसे भी लिखोगे तो भी सेम, यानी कि ऑप्शन नंबर हमारा सेकंड करेक्ट आता है। तो आप इसमें से दोनों में से किसी भी तरीके से कर सकते हो। ओके, स्क्रीनशॉट ले लिया होगा आपने, चलते हैं नेक्स्ट पे। अच्छा, इसको चेक भी कर लेते हैं, चेक किया तो बिल्कुल ठीक है। आते हैं नेक्स्ट पे और देखते हैं किस टाइप का क्वेश्चन है। हाँ जी, तो अगला प्रश्न नंबर दस, ये कुछ इस तरीके के कहते हैं कि निम्नलिखित में से कौन अपरिमेय संख्या है और अपरिमेय संख्या है, इनमें से कौन सी अपरिमेय है। तो अपरिमेय की बात की जाए तो 0.3 बार जहां पर ये बार आ जाए वो परिमेय होता है, तो ये अपरिमेय तो नहीं है, ठीक है। एक बटे तीन, तो यानी यहां पर भाई पी बटे क्यू की फॉर्म में है, और जब पी बटे क्यू के फॉर्म में है तो ये भी अपरिमेय नहीं है, ठीक है। दो बटे पांच, ये भी पी बटे क्यू की फॉर्म में है, ये भी अपरिमेय नहीं है। लेकिन इसकी बात करें तो दशमलव के बाद एक जीरो, फिर एक डबल जीरो, फिर एक ट्रिपल जीरो, एक चार जीरो, इस तरह से बढ़ता जा रहा है। इसका मतलब ये आपका क्या है, तो ये अपरिमेय संख्या है और ये दसवें का आंसर हो चुका है। आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हो, इसको चेक किया हमने तो ये बिल्कुल ठीक है, डन, कोई दिक्कत नहीं। चलो भाई, अब इसके बाद मैं इसको इरेज करता हूं और आते हैं नेक्स्ट पे और देखते हैं अगला क्वेश्चन किस टाइप का है। तो अगला भाई ये प्रश्न नंबर 11, ये भी एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जिसके बारे में अभी थोड़ी देर पहले चर्चा की थी, और ये और भी ज्यादा क्लियर करेगा। और क्लियर ये कर रहा है कि परिमेय संख्या पी बटे क्यू में है, ठीक है भाई, का दशमलव प्रसार कब शांत होगा। भाई कब शांत होगा ये हमें बताना है, जबकि अभाज्य गुणनखंड है भाई, जबकि अभाज्य गुणनखंड किसके, तो भाई क्यू के अभाज्य गुणनखंड, भाई याद रखना इसमें हमेशा ये जो गुणनखंड है वो क्यू के हैं। तो भाई ये शांत कब होगा, तो शांत कब होगा, तो इसमें देखो ऑप्शन क्या क्या है, या फिर दो की घात एन और पांच की घात एम के रूप में हो जहां एन और एम धनात्मक हो, भाई ये होगा। या फिर नेक्स्ट क्या है, दो की घात एन और तीन की घात एम हो जहां एन और एम धनात्मक हो, और उसके बाद तीन और सात है और दो और तीन है। भाई एक ही चीज मेरे माइंड में आ रही है क्या, भाई नीचे तो दो और पांच ही चाहिए था, और दो और पांच चाहिए तो दो और पांच तो यही दिख रहा था। यानी अगर कभी भी कोई भी संख्या p बटे q में है और नीचे q वाली संख्या जो है वो अगर दो की घात n और पांच की घात m की फॉर्म में है, इसका मतलब ये शांत होगा ही होगा। भाई क्या शांत होगा, और शांत होगा तो इसका फर्स्ट फर्स्ट ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट आता है कि ये शांत होगा। डन, इसको चेक करते हैं क्या ये सही है।
तो ये बिल्कुल ठीक है, नो प्रॉब्लम। तो ये बात भी आपके समझ में आ गई होगी शांत किस तरीके से होता है। ओके चलो भाई, तो आते हैं नेक्स्ट पे, मैं इसको इरेज करता हूं और आते हैं नेक्स्ट पे और देखते हैं अगला क्वेश्चन कैसा है, उसको भी करते हैं बेहतरीन तरीके से सॉल्व। तो भाई अगला कुछ ये कह रहा है कि लघुत्तम समापवर्तक ए बी का किसके बराबर होता है। तो भाई हमें पता है कि भाई एलसीएम ए बी का और गुणे में एचसीएफ ए बी का बराबर होता है ए गुणे में बी। भाई यही चीज होती है, ये हमें पता है। अगर मैं बात कर रहा हूं लघुत्तम की कि ये कितना होगा, तो जाहिर सी बात है ये एचसीएफ इसके नीचे आ जाएगा। यानी भाई मैं इसमें देखूंगा कि ये यहां पर भी जो एचसीएफ था हमारे पास, ये आकर इसके नीचे आ जाएगा, यानी कि एचसीएफ और वो भी ए और बी का आएगा। ठीक है, ये चीज आ गया, एचसीएफ ए और बी का आ जाएगा। यानी यहां पर मैं देख पा रहा हूं ए क्रॉस बी और महत्तम समापवर्तक ए बी, यानी कि थर्ड ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट आता है, यही बात हो रही है। और ये छोटा सा फॉर्मूला था जो आपको पता होना चाहिए और उसके अकॉर्डिंग हमने किया है। अब चलते हैं नेक्स्ट पे और देखते हैं अगली बात क्या है। अच्छा, इसको चेक किया तो बिल्कुल ठीक है। और नेक्स्ट की बात करते हैं तो यहाँ पर भाई अब यहाँ तक हमारे एमसीक्यूज समाप्त होते हैं, यानी एमसीक्यूज के मोस्ट इंपॉर्टेंट हमने कर लिए हैं। अब आगे आपके प्रश्नोत्तर में हम पहुंच चुके हैं और इसके अंदर भी हम देखेंगे किस किस टाइप के क्वेश्चन इस चैप्टर से आपके मोस्टली आपके एग्जाम में आते हैं, पूछे जाते हैं, और इनमें से भी मोस्टली क्वेश्चन आपके एग्जाम में ऑलरेडी आ चुके हैं, यानी उस तरह के क्वेश्चन ही आएंगे। ओके, तो भाई यहाँ पर हम देखते हैं भाई क्वेश्चन कुछ ऐसा कहता है कि संख्या छह बहत्तर एक सौ बीस का अभाज्य गुणनखंड विधि द्वारा एचसीएफ और एलसीएम हमें ज्ञात करना है। तो भाई बहुत बढ़िया, इससे हमारे अभाज्य गुणनखंड की विधि भी सॉल्व हो जाएगी। अब यहां की मैं बात करता हूं तो जैसा कि मैं देख पा रहा हूं कि छह बहत्तर और 120, तो भाई छह की अगर बात करूं तो ये दो गुने में तीन छह होता है, और बहत्तर की अगर मैं बात करूं तो बहत्तर के लिए हम कर लेते हैं यहाँ पे, तो बहत्तर के अभाज्य गुणनखंड क्या होंगे, तो दो के साथ दो से क्या तो भाई छत्तीस आ गया, फिर दो से क्या तो भाई अट्ठारह आ गया, फिर दो से नौ आ गया, फिर तीन से तीन आ गया, तीन से एक आ गया, भाई ये चीज आ गई। यानी बहत्तर की जगह मैं कह सकता हूँ दो की घात तीन है, यानी इसको लिखा दो की घात तीन और तीन की घात दो, भाई ये चीज आ चुके हैं। ओके, अब नेक्स्ट है 120, तो इसको भी देख लेते हैं। तो भाई 120 कुछ कैसा क्या कहता है, तो यहां से दो से किया तो ये साठ आया, फिर दो से किया तो ये तीस आया, फिर दो से किया तो ये पंद्रह आया, फिर तीन से किया तो भाई तीन पंचे पंद्रह है, फिर पांच से किया तो ये एक आ गया। यानी अब मैं यहां पर देख पा रहा हूं दो की घात तीन, भाई दो की घात तीन है गुने में पांच, तीन की घात एक है और पांच भी एक है। ठीक है, ये चीज आ गई, यानी इसके अभाज्य गुणनखंड आ गए। क्वेश्चन में कहा था इनके अभाज्य गुणनखंड विधि से, यानी पहले तो अभाज्य गुणनखंड निकालें, उसकी विधि से एचसीएफ और एलसीएम हमें ज्ञात करना है। तो भाई अब मैं लिखता हूं यहां पर एचसीएफ किसका, छह बहत्तर और 120 का। तो एचसीएफ के लिए क्या है, तो इनमें सेम चीज ढूंढो, सेम क्या, तो भाई दो तो सेम है, और दो जब सेम है इसमें सबसे कम घात वाला कौन सा है, तो कम घात वाला ये है, तो यानी ये आ गया दो की घात एक, और भाई तीन भी सेम है लेकिन सबसे कम वाला तो एक, तीन की घात एक है, तो यही इसका एचसीएफ आ गया, यानी छह, छह इसका एचसीएफ है, महत्तम समापवर्तक आ चुका है। डन, चलो ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट आते हैं एलसीएम में। एलसीएम क्या होगा, तो एलसीएम के लिए क्या होगा, तो उसके लिए मैंने लिखा छह बहत्तर और एक सौ बीस, और इसमें हम यहाँ पर देख पा रहे हैं कि जो दो आपके पास है भाई, जो सेम चीज है उसमें अधिकतम घात कितनी है, तीन, तो यहाँ पर लिखा दो की घात तीन। उसके बाद तीन भी सेम है, इसमें अधिकतम घात तीन की घात दो है, और पांच नहीं है सेम, लेकिन यहाँ पर सिर्फ पांच है तो पांच को लिखना तो आवश्यक है। ओके डन। अब भाई इसको सॉल्व करेंगे तो कितना होगा, तो दो दूनी चार दूनी आठ, और इसको लिखेंगे आठ गुने में नौ गुने में पांच, ठीक है। तो नौ हटे बहत्तर, बहत्तर पंचे कितना होगा, तो भाई तीन सौ साठ होगा, भाई बहत्तर पंचे तीन सौ साठ आ जाएगा। यानी इसका एचसीएफ जो है वो छह आ गया और एलसीएम जो है वो तीन सौ साठ आ चुका है। डन, कोई दिक्कत वाली बात नहीं, स्क्रीनशॉट ले लो। क्वेश्चन यहाँ पर ये समाप्त होता है। फिर चलेंगे नेक्स्ट पे और देखेंगे अगला क्वेश्चन कैसा है, उसको भी करने वाले हैं बेहतरीन तरीके से सॉल्व। ओके चलो भाई देखते हैं। हाँ जी, तो नेक्स्ट क्वेश्चन कुछ ऐसा कह रहा है कि जांच कीजिए कि क्या किसी प्राकृतिक संख्या n के लिए संख्या 6 की घात n अंक जीरो पर समाप्त तो हो सकता है क्या। तो भाई इसके लिए मैं यहां पर लिखता हूं हल, ठीक है, हल लिखा। और इसके लिए हम देखो क्या चीजें यहां पर मैं लिखूंगा क्या, जीरो पर, जीरो पर समाप्त अंक, भाई जीरो पर जो अंक समाप्त होगा कैसा अंक समाप्त होगा, तो जैसे कि लिखा हुआ है पाँच सौ छिहत्तर के पीछे जीरो है, सात के पीछे जीरो है, ठीक है, और तिरसठ के पीछे जीरो है, इस तरह से क्या है जीरो पर समाप्त हो रहे हैं। डन। लेकिन जीरो पर समाप्त होने का तात्पर्य क्या है, तो इसका तात्पर्य यह है कि ये आपका आएगा पाँच सौ छिहत्तर गुणे में दस आएगा, और ये आएगा सात गुने में दस आएगा, ये तिरसठ गुने में दस आएगा, यानी दस तो आना अनिवार्य है भाई, दस तो आएगा आएगा, बाकी कुछ हो ना हो दस तो होगा ही। अगर वो शून्य पर समाप्त हो रहा है तो दस आएगा, और दस अगर आएगा तो दस के गुणनखंड क्या होते हैं, तो दस के गुणनखंड दो और पांच होते हैं। यानी कि भाई जीरो पर समाप्त अंक के लिए, भाई जीरो पर समाप्त अंक के लिए, लिए अभाज्य गुणनखंड, अभाज्य गुणनखंड, भाई अभाज्य गुणनखंड क्या चीज, इसमें क्या बारे में अभाज्य गुणनखंड हमारा दो और पांच होना अनिवार्य है, दो तथा पांच होना अनिवार्य है, ठीक है भाई, दो और पांच होना अनिवार्य है। डन, कोई दिक्कत नहीं। चलो भाई, अब उसके बाद ये कह रहा है कि भाई दो और पांच पर ये अनिवार्य हो रहा है, दो और पांच पे खत्म होना अनिवार्य है, तो क्या छह की घात एन में ऐसा है, तो भाई यहां पर लिखूंगा पर छह के अभाज्य गुणनखंड, गुणनखंड जो है ये क्या है आपका, तो ये आपका है दो गुने में तीन है, ठीक है। तब एन के किसी भी मान पर, मान पर छह की घात एन शून्य पर समाप्त नहीं हो सकता। ठीक है भाई, जीरो पर शून्य पर समाप्त नहीं हो सकता। भाई दो और पांच तो होना अनिवार्य है, जब तक वो होगा तब तक होगा नहीं, तब तक ये हो नहीं सकता। तो यहीं पर हम देख पा रहे हैं छह के अभाज्य गुणनखंड क्या है, दो और तीन है, और जब दो और तीन इसके अभाज्य गुणनखंड है तो उस कंडीशन में तो भाई उस कंडीशन में भाई पांच तो है ही नहीं, तो भाई दस आएगा कहाँ से, जीरो आएगा ही नहीं। अब जब जीरो आएगा ही नहीं तो शून्य पर समाप्त होगा नहीं, तो इसलिए आपको ये स्टेटमेंट यहाँ पर लिखनी है और इसी के साथ ये क्वेश्चन यहाँ पर समाप्त होगा। और आपको ऐसा ही अपने अपने एग्जाम में लिखना होगा तो आप आराम से क्वेश्चन सॉल्व कर पाओगे। ओके चलो भाई, तो इसका स्क्रीनशॉट तो ले लिया, चलते हैं नेक्स्ट पे और देखते हैं अगला बेहतरीन क्वेश्चन कौन सा वाला है। हाँ जी, तो अगले क्वेश्चन की बात करते हैं तो दिखाइए कि भाई एक पॉइंट दो सात दो सात दो सात बढ़ता जा रहा है, यानी कि एक दशमलव दो सात पर बार है। तो ये भाई पी और बटे क्यू के रूप में व्यक्त किया जा सकता है। तो भाई पी और क्यू पूर्णांक हैं, भाई पी और क्यू पूर्णांक क्या है वो चीज हमें देखना है। तो भाई यहां पर हम लिख, लिखते हैं भाई, यहां पर लिखा मैंने हल, और इसके अंदर भाई हमने यहां पर क्या किया भाई, मान लिया, भाई माना x बराबर में कितना है, एक दशमलव दो सात पर बार मान लिया, ठीक है, ये मान लिया। अब इसी में क्या चीज है, तो भाई इसी में मैं लिख सकता हूं भाई क्या, तो इसी को लिख सकता हूं एक दशमलव दो सात और दो सात पर बार, क्या ये लिखा जा सकता है? तो भाई बिल्कुल लिखा जा सकता है, एक बढ़ाकर लिखा जा सकता है। अब यहीं पर क्या करते हैं, दस से दोनों तरफ गुना करेंगे, तो भाई दस से दस से क्यों भाई, देखो एक चीज याद रखना, जब भी आपको दिखे क्या, जब भी आपको दिखे दो पर बार है, कितने पर, दो संख्याओं पर बार है, तो आप सौ से गुना करना। तो भाई सौ से दोनों और गुना करने पर, गुणा करने पर भाई दोनों और सौ से गुणा करने पर क्या होगा, तो सौ से जैसे ही हमने इसको गुणा किया तो ये सौ एक्स आ गया, बराबर में सौ से इसको गुणा किया तो एक सौ सत्ताईस दशमलव में दो सात पर बार आ गया, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। ओके, क्या इसी को मैं ऐसा लिख सकता हूं कि 126 प्लस में एक दशमलव दो सात बार, क्या ये लिखा जा सकता है? तो एक बार हाँ करके बता दो कि हाँ भाई लिखा जा सकता है। एक सौ सत्ताईस को 126 प्लस में एक दशमलव दो सात बार लिख सकते हैं बिल्कुल। चलो ठीक है, अब भाई ये चीज तो x था, तो यहां पर भाई मैंने लिखा है 126 प्लस में x और बराबर में 100 x आ गया, इस x को उधर लाएंगे तो ये निन्यानवे x आएगा और बराबर में 126 आ गया है, और यहां से x का मान कितना आएगा तो 126 बटे में क्या आएगा तो निन्यानवे यहाँ से नीचे आ गया, यानी कि यहाँ पर हम देख पा रहे हैं जो ये x था हमारे पास, यानी कि मैं क्या देता हूं भाई कि भाई एक दशमलव दो सात पर जो बार है ये बराबर हो गया एक सौ छब्बीस बटे निन्यानवे। भाई इसको अगर p बटे q की फॉर्म में लिखा जाए तो एक सौ छब्बीस बटे निन्यानवे आएगा, यानी कि जहां p और q पूर्णांक क्या है, तो भाई यहां पर देखा p जो है वो 126 है और q की बात करें तो निन्यानवे है। डन, कोई दिक्कत नहीं, स्क्रीनशॉट लो, क्वेश्चन यहां पर समाप्त होता है। चलते हैं नेक्स्ट पे और देखते हैं अगला क्वेश्चन कैसा आने वाला है। हाँ जी, तो नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करते हैं तो ये कुछ ऐसा कह रहा है, वह कौन सा छोटे से छोटा पूर्णांक है जिसको 35, 56 और इक्यानवे द्वारा विभाजित करने के पश्चात प्रत्येक में शेषफल सात रह जाए। यानी एक क्या है, एक कोई संख्या है, ठीक है, उसको हम विभाजित कर रहे हैं इन तीनों संख्याओं से, ठीक है, इन तीनों संख्याओं से विभाजित कर रहे हैं और उसके बाद शेषफल कितना बच रहा है तो सात बच रहा है। तो भाई अब हमें बताना है वह छोटी से छोटी संख्या कौन सी है। तो एक चीज याद रखना कि हम क्या करेंगे, अगर इन तीनों का एलसीएम निकाल लें तो एक ऐसी संख्या आ जाएगी <clears throat> जिसको ये पूर्णतः विभाजित करेगा और जो भी एलसीएम आएगा उसमें सात जोड़ देना, <clears throat> अपने आप शेषफल बचेगा। ओके, तो भाई वो कैसे होगा तो यहां पर देखते हैं। तो यहां पर भाई सबसे पहले मैंने लिखा इसके अंदर, यहां लिखा हल, और हल की अगर मैं यहां पर बात करता हूं तो यहां पर भाई सबसे पहले हम देख पा रहे हैं कि भाई इनके अभाज्य गुणनखंड यानी कि भाई पैंतीस के अभाज्य गुणनखंड क्या होंगे, छप्पन का क्या होगा और इक्यानवे का क्या होगा। इन तीनों के अभाज्य गुणनखंड को पहले हम निकाल लेते हैं और उसी के अनुसार हम देखेंगे इसका एलसीएम क्या आएगा। तो यहाँ पर भाई जैसे ही मैंने 35 की बात की तो भाई पाँच सत्ते पैंतीस आ गया और सात एकम सात आ गया, यानी कि इसके अभाज्य गुणनखंड पाँच और सात आ रहे हैं। ओके डन। अब नेक्स्ट की हम बात करते हैं छप्पन की, तो छप्पन के अभाज्य गुणनखंड क्या है, तो दो से किया तो भाई अट्ठाईस आ गया, फिर दो से किया तो चौदह आ गया, फिर दो से किया तो सात आ गया और सात से किया तो एक आ गया। यानी हम यहाँ पर देख पा रहे हैं दो की घात तीन है, तो यहाँ पर देखा दो की घात तीन है और गुणे में सात एक बार है। डन। उसके बाद नेक्स्ट की हम बात करते हैं इक्यानवे, इक्यानवे की अगर मैं बात करता हूं तो ये किससे कटेगा, तो इसकी बात करें तो सात से काटते हैं, तो सात से काटेंगे तो कितना, सात है सत्तर, सात इक्कीस, यानी तेरह पर गया, और तेरह से काटा तो एक पर चला गया, यानी ये तो आ रहा है तेरह सत्तर इक्यानवे, यानी कि तेरह गुने में सात आ रहा है। डन। अब भाई इसका एलसीएम हमें देखना है कितना होगा, तो इसका एलसीएम हमने देखा, एलसीएम पैंतीस, छप्पन और इक्यानवे। भाई इन तीनों के एलसीएम की अगर मैं बात करता हूं तो क्या दिख रहा है हमें, तो एलसीएम अगर मैं यहां पर देखता हूं तो भाई तेरह आ रहा है। देखो एलसीएम में क्या होता है, जो चीज सेम है उसको एक बार लिखो, ठीक है, और जो चीज सेम नहीं है उसको जो भी है सब कुछ लिखो। पांच गुने में दो का क्यूब गुने में तेरह, भाई ये चीज आ रहा है। ओके डन। तो यहां पर भाई हमें पता चला कि ये जो संख्या आ रही है भाई, ये जो संख्या है इसको अगर इन तीनों संख्या से विभाजित करें तो पूर्णतः विभाजित होगा, पूरा पूरा कट जाएगा, ठीक है। और हमें अगर चाहिए कि वह संख्या जो शेषफल सात दे तीनों से, तो उसके लिए इस संख्या में सात जोड़ना पड़ेगा। तो पहले हम इस संख्या को देख लेते हैं पूरा। तो भाई यहां पर देखा तो सात को तेरह से क्या है, इक्यानवे, तेरह से इक्यानवे है, गुने में, और ये कितना है, दो दूनी चार दूनी आठ पंचे चालीस, चालीस है, और चालीस को जैसे इससे गुना किया तो चार एकम चार, नौ चौक छत्तीस, यानी कि छत्तीस सौ चालीस आ चुका है इसका एलसीएम, जिसको ये तीनों संख्याएँ पूर्णतः विभाजित कर रही है। तो यहां पर हम क्या लिखेंगे कि भाई पैंतीस और क्या है छप्पन तथा इक्यानवे द्वारा छत्तीस सौ सैंतालीस लिखा। सैंतालीस क्यों लिखा? तो इसमें सात जोड़कर लिखा। सात जोड़ा क्यों? सात शेषफल चाहिए। तो इतनी इन तीनों संख्या द्वारा छत्तीस सौ सैंतालीस को विभाजित करने पर, विभाजित करने पर शेषफल जो है सात बचेगा। और इसका कॉन्सेप्ट आप समझ चुके हो, जब भी ये बचने वाला सीन कहे ना तो उस कंडीशन में पहले तो एलसीएम निकाल लो और उसके बाद उसमें सात जोड़ दो। भाई जाहिर सी बात है, अगर समझ लो कि नौ से मैं इक्यासी को भाग करता हूं, नौ से, भाई इक्यासी को नौ से भाग करता हूं तो ये पूरा पूरा कटेगा, नौ में इक्यासी आ जाएगा। लेकिन अगर मैं कहूं इसमें शेषफल सात बचना चाहिए तो इसमें सात जोड़ दो, यानी कि मैं सात जोड़ा तो अट्ठासी आ गया और इसको नौ से भाग करोगे तो नौ में इक्यासी आएगा और अपने आप सात शेषफल देगा। इसलिए मैंने यहां पर भी सात जोड़ा और अब इसको जब तीनों से विभाजित करोगे तो शेषफल सात ही बचेगा और ये निकल चुका है। डन, इसका स्क्रीनशॉट ले लो, क्वेश्चन ये समाप्त होता है। चलते हैं नेक्स्ट पे और देखते हैं अगला कैसा क्वेश्चन है, उसको भी करने वाले हैं बेहतरीन तरीके से सॉल्व। ओके चलो, हाँ जी, तो नेक्स्ट क्वेश्चन कुछ ऐसा है कि कह रहा है प्रश्न नंबर पांच के अंदर वास्तव सॉरी विस्तार पूर्वक समझाइए। क्या समझाना है कि ये दोनों जो संख्याएं हैं को भाज्य संख्याएं कहते हैं। अब इसको समझने के लिए सबसे पहले आपको पता होना चाहिए कि भाज्य संख्याएं क्या होती है। तो भाज्य संख्याओं की अगर मैं बात करूं तो वह संख्या जो अपने आप से कटे और साथ साथ वो किसी एक अदर नंबर से भी कट जाए। भाई देखो, अभाज्य संख्या वो होती है जो अपने आप से और एक से कटता है, ठीक है। और लेकिन अगर कोई संख्या, जैसे कि मैं बताऊं कि भाई पांच है, ठीक है, तो ये सिर्फ पांच से कटेगा या एक से कटेगा। लेकिन वही मैं छह कहूं तो ये दो से भी कट रहा है, तीन से भी कट रहा है, भाई दो और तीन एक्स्ट्रा चीज से भी कट रहा है, अपने आप से तो कट ही रहा है, एक से तो कटता ही है, ठीक है। तो यानी ये कुछ एक्स्ट्रा चीज से भी कट रहा है, तो उस कंडीशन में ये भाज्य और ये अभाज्य, ओके। वही कॉन्सेप्ट हमें यहां पर देखना है कि भाई ये दोनों संख्या, एक पहली ये बड़ी संख्या, दूसरी ये संख्या क्यों भाज्य संख्या है वो हमें देखना है। तो भाई इसके लिए भाई मैं क्या लिखता हूं, यहां पर लिखा मैंने हल, और उसके अंदर पहले संख्या मैंने लिखी कौन सी, तो सात गुणे ग्यारह गुणे तेरह प्लस तेरह, भाई इसकी बात की। तो इसमें देखो क्या चीज है, इसमें क्या तेरह को कॉमन लिया जाता है, तो हाँ, अब ये आ गया सात गुणे में ग्यारह प्लस में एक बच गया, भाई ये आ गया, ठीक है ना। तो यहां पर लिखेंगे यह संख्या संख्या तेरह से भी विभाजित है।
भाई ये संख्या क्या है, तेरह से भी विभाजित है और साथ साथ इससे भी भाई ग्यारह से सत्तर और अठहत्तर, अठहत्तर से भी है। यानी यहाँ पर हम क्या कह सकते हैं, ये भाई एक से अधिक संख्याओं से विभाजित हो रहा है, तो उस कंडीशन में हम क्या कहेंगे, यह तेरह से भी विभाजित है, तब सात गुने ग्यारह गुने तेरह प्लस तेरह भाज्य संख्या है। भाई यहाँ हमने देखा ये भाज्य संख्या है, डन, कोई दिक्कत नहीं। अब चलते हैं नेक्स्ट पे। नेक्स्ट है सात गुने छः गुने पाँच गुने चार, इस तरह से चल रहा है। तो मैंने यहाँ पर लिखा नेक्स्ट वाले में सात गुने पाँच गुने चार गुने तीन गुने दो है और प्लस में तीन लिखा है, इसकी बात करते हैं। तो इसकी अगर मैं बात करता हूं तो इसमें भी हम देख पा रहे हैं कि तीन कॉमन है, तो सात गुने पाँच गुने चार गुने दो प्लस में एक आ रहा है, भाई ये चीज आ गया। तो यह संख्या भी भाई यहाँ पर लिखें, यह संख्या संख्या भी तीन से विभाजित है, विभाजित, भाई ये संख्या भी तीन से विभाजित है, और जब तीन से विभाजित संख्या है तो इसका मतलब हम क्या कहेंगे, तो हम लिखेंगे तब, भाई यहां पर देख पा रहे हैं ये संख्या भी तीन से विभाजित हो रहा है, तब हम कह सकते हैं कि सात गुने में पांच, सात गुने में छः, अच्छा छः भी लिखा हुआ है, छः भी छूट गया हमारा, तो कोई दिक्कत नहीं, हम यहाँ पर छः लिख देते हैं, इसमें कोई फर्क नहीं पड़ेगा, बिल्कुल वैसा ही रह जाएगा। ये सात गुने में छः गुने में पाँच है, तो यहाँ पर भी हमने कर दिया सात गुने में छः गुने में पाँच, ठीक है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो यहाँ पर भाई, यहाँ पर मेन मुद्दा है कि दो टुकड़ों में टूट गया है तो दो अलग अलग विभाजित हो रहे हैं, तो इस कारणवश ये क्या हो गया, यह आपका भाज्य संख्या हो गया। तो हम ये लिखेंगे सात गुने छः गुने में पाँच गुने चार गुने तीन गुने दो प्लस में तीन भाज्य संख्या है, भाज्य संख्या है। डन, कोई दिक्कत नहीं, स्क्रीनशॉट ले लो। क्वेश्चन यहाँ पर ये समाप्त होता है। फिर चलते हैं नेक्स्ट पे और देखते हैं अगला क्वेश्चन कैसा है, उसको भी करने वाले हैं बेहतरीन तरीके से सॉल्व। ओके चलो भी देखते हैं। हाँ जी, तो छठा क्वेश्चन कुछ इस तरीके से कह रहा है कि सिद्ध कीजिए रूट दो एक अपरिमेय संख्या, और ये एक ऐसा क्वेश्चन है जो मोस्टली आपके एग्जाम में हमेशा मिल जाता है, हमेशा, तो इसको बिल्कुल ध्यान से देखना है। तो यहाँ पर भाई क्या चीज है, क्वेश्चन में कह रहा है कि भाई रूट दो एक अपरिमेय संख्या है, इसको हमें सिद्ध करना है। तो यहाँ पर भाई मैं लिखूंगा कि भाई अगर मुझे इसे अपरिमेय सिद्ध करना है तो पहले हम इसे परिमेय मान लेते हैं। तो हमने यहाँ पर क्या किया, तो भाई लिखा माना, माना रूट दो जो है परिमेय संख्या है, भाई परिमेय संख्या है मान लिया हमने। अगर ये परिमेय संख्या है तो वैसा बिहेवियर भी करना चाहिए, तो इसको बिहेवियर भी देख लेते हैं, ठीक है। तो भाई अगर ये परिमेय संख्या है तो इसका मतलब ये p बटे q की फॉर्म में होना चाहिए, यानी हम लिखेंगे क्या भाई, तब रूट दो जो है वो बराबर है p बटे q के, ठीक है, जिसमें q जो है वो जीरो के बराबर नहीं है, भाई जीरो के बराबर नहीं है, और साथ ही साथ p और q जो है, p q क्या है, पूर्णांक है, भाई पूर्णांक है, ठीक है भाई, ये पूर्णांक है, और तथा पी क्यू सह अभाज्य संख्या भी है, सह अभाज्य संख्या संख्या है। यानी भाई ये चीज हो गया कि पी और क्यू में और कुछ नहीं कटेगा भाई, कट पुट के जो आना था ये आ गया, ठीक है। यानी कि भाई अब सह अभाज्य संख्या का मतलब है जैसे पांच और छह, इन दोनों को क्या कोई एक नंबर काट सकता है? तो नहीं भाई, पांच पांच से कट रहा है, छह जो है दो तीन और छह से कट रहा है, ठीक है। तो इसका मतलब कोई ऐसी एक संख्या नहीं जो दोनों को काट दे, इसका मतलब कुछ भी दोनों में कॉमन नहीं है, उभयनिष्ठ नहीं है, इसका मतलब ये दोनों सह अभाज्य हैं। तो भाई वैसे ही यहाँ पर पी और क्यू सह अभाज्य है, कुछ नहीं कटेगा इनके बीच में। ओके चलो, अब इसके बाद क्या करते हैं, इस क्यू को उठा के इधर भेजते हैं। तो यहाँ पर लिखा मैंने भाई क्या, भाई रूट टू है और क्यू बराबर में पी आ गया है, ठीक है भाई। अब इसके बाद दोनों और वर्ग करने पर, तो यहाँ लिखा दोनों और वर्ग करने पर, भाई दोनों और क्या करा है वर्ग करने पर, तो वर्ग करेंगे तो क्या आ जाएगा, तो ये रूट दो क्यू का होल स्क्वायर आ जाएगा, बराबर में पी स्क्वायर आ जाएगा, तो इसको स्क्वायर किया तो भाई दो क्यू स्क्वायर आएगा, बराबर में पी स्क्वायर आ गया। डन, ये चीज आ चुका है। और अभी हमने अंक गणित के सॉरी हमने एक परिमेय पढ़ी हुई है क्या कि भाई P square two Q square के बराबर है, ठीक है। इसका मतलब यहां पर क्या होगा, तो हम यहां पर लिखेंगे तब पी स्क्वायर दो से दो से पूर्णतः विभाजित है, पूर्णतः विभाजित होगा। भाई यहां पर हम देख पा रहे हैं कि पी स्क्वायर जो है वो ये संख्या है और ये दो से पूर्णतः विभाजित होगा। डन, कोई दिक्कत नहीं। चलो भाई, अब अगर ये संख्या पूर्णतः दो से विभाजित हो रहा है, अगर ये संख्या दो से पूर्णतः विभाजित हो रहा है तो उस कंडीशन में क्या होगा, तो उस कंडीशन में हमने पढ़ी हुई है कि भाई तब पी भी किससे, दो से पूर्णतः विभाजित होगा, विभाजित होगा। डन, ये बात हो गई कंफर्म। ओके, अब अगर मैं यहां पर देख पा रहा हूं कि भाई P दो से पूर्णतः विभाजित है, इसका मतलब हम लिख सकते हैं क्या, तो हम लिख सकते हैं तब P बराबर क्या आएगा, तो दो सी आएगा। भाई P बराबर क्या आ गया, दो सी आएगा। डन, P बराबर दो सी आएगा। और P बराबर दो सी क्यों लिखा, क्योंकि P दो से पूर्णतः विभाजित था, तो ये कर दिया हमने। चलो भाई ठीक है, अब इस P को उठाकर हम यहां रख देंगे, समीकरण एक में रख देंगे। इस P को उठाकर समीकरण एक में एक में रखते हैं। तो मैंने यहां पर क्या किया, तो यहां लिखा तब P का मान समीकरण एक में रखने पर, एक में रखने पर। भाई ठीक है, भाई P का मान समीकरण एक में रखने पर, P का मान दो सी है, उसको उठाकर जैसे ही मैंने यहां पर रखा तो ये हमारे पास आ रहा है दो क्यू का वर्ग माइनस में P की जगह आ जाएगा दो सी इसका वर्ग आएगा, और इसको जैसे ही सॉल्व करते हैं तो दो क्यू का वर्ग तो है ही, और ये दो का वर्ग चार आएगा और ये सी स्क्वायर आएगा, और मैं यहाँ से देख पा रहा हूँ दो दूनी चार ये कट गया, और यहाँ से देखा क्यू स्क्वायर बराबर में दो सी का स्क्वायर आ गया, भाई ये चीज आ गया। अब क्यू स्क्वायर दो सी स्क्वायर के बराबर है, यानी कि मैं लिख सकता हूं कि तब क्यू स्क्वायर दो से पूर्णतः विभाजित है, पूर्णतः विभाजित है, हो सकता है विभाजित है। ठीक है भाई, भाई क्यू स्क्वायर जो है दो से पूर्णतः विभाजित है, और अगर क्यू स्क्वायर यहां पर दो से पूर्णतः विभाजित है तो उस कंडीशन में क्यू भी दो से पूर्णतः विभाजित होगा, ये भी हमने पढ़ रखा है। तो इसका मतलब हम यहां पर लिखेंगे भाई तब, तब क्यू भी दो से पूर्णतः विभाजित होगा। ठीक है भाई, भाई तब Q भी दो से पूर्णतः विभाजित होगा। तो यहां पर हमने देख लिया कि Q जो है वो दो से पूर्णतः विभाजित हो जाएगा। डन, कोई दिक्कत नहीं, चलो भाई ठीक है। अब भाई यहां पर हमने शुरू में क्या देखा था, शुरू में देखा था P और Q जो है वो सह अभाज्य संख्या, लेकिन यहां पर हम क्या पा रहे हैं, तो पा ये रहे हैं कि भाई यहां पर देख रहे हैं कि P जो है वो दो से पूर्णतः विभाजित हो रहा है, और यहां देख रहे हैं भाई Q दो से पूर्णतः विभाजित हो रहा है, यानी यहां से हमने पाया कि P और Q दोनों ही दो से पूर्णतः विभाजित हैं। तो हमने यहां पर देख सकते हैं भाई, तब हम कह सकते हैं, तब हम कह सकते हैं भाई, तब हम कह सकते हैं Q तथा P, Q तथा P दोनों दो से, दोनों ही दो से पूर्णतः विभाजित हो जाते हैं, विभाजित है, अर्थात भाई दोनों ही दो से पूर्णतः विभाजित हैं, इसका मतलब तो क्या हो जाएगा, तो अर्थात हम कह सकते हैं इसमें क्या कह सकते हैं कि भाई हम कह सकते हैं कि भाई पी क्यू के उभयनिष्ठ, उभयनिष्ठ गुणनखंड जो है, गुणनखंड जो है भाई उभयनिष्ठ जो गुणनखंड है वो क्या है, तो भाई P और Q का जो उभयनिष्ठ गुणनखंड है वो दो है। पर हमने जो माना था क्या, तो भाई हमने माना था P और Q सह अभाज्य है, तो यानी यहां पर क्या हो रहा है, तो यहां पर हम लिखेंगे क्या भाई, तब यह हमारे मानने को, हमारे मानने को कि PQ सह अभाज्य है, इसका विरोधाभास प्रकट करता है, इसका विरोधाभास प्रकट करता है। भाई क्या हो रहा है, इसका विरोधाभास प्रकट हो रहा है। अब विरोधाभास प्रकट हो रहा है मतलब ये बात गलत हो रही है जो हमने माना था, तो इसका कारण क्या है, तो हम यहां पर सीधे लिखते हैं तब यह हमारे गलत कल्पना के कारण है, के कारण है कि रूट दो परिमेय संख्या है, अर्थात रूट दो क्या है, तो अपरिमेय संख्या है। डन। तो ये क्वेश्चन यहाँ पर समाप्त होता है कि भाई ये क्वेश्चन ऐसा ही आता है और ये आपका तीन नंबर का चार नंबर का पूछ ही लिया जाता है, तो फिर भाई बहुत इंपॉर्टेंट है सेम क्वेश्चन, बस फर्क ये होता है रूट दो पूछा है तो रूट तीन आ जाएगा, रूट पाँच आ जाएगा, ऐसा आ जाएगा और कोई फर्क नहीं पड़ेगा। ओके, तो स्क्रीनशॉट इसका ले लो, इसका भी ले लो, फिर चलते हैं नेक्स्ट पे और देखते हैं अगला क्वेश्चन कैसा है, उसको भी करने वाले हैं बेहतरीन तरीके से सॉल्व। ओके चलो भाई देखते हैं। ओके, तो नेक्स्ट हमारे पास है भाई सिद्ध कीजिए कि दो प्लस रूट तीन एक अपरिमेय संख्या है। देखो क्या है कि इससे पहले वाला क्वेश्चन था उसमें थोड़ा सा ज्यादा एक्सप्लेन करना था, ठीक है, वो आपका तीन से चार मार्क्स का आ जाता है, ये आपका दो से तीन नंबर का आता है। तो इसको भी देखते हैं भाई इसको किस तरीके से सॉल्व किया जाता है। तो भाई यहाँ पर भाई हम इसको सॉल्व करने वाले हैं, इसके अंदर मैंने लिखा हल, जैसा कि क्वेश्चन कह रहा है दो प्लस रूट तीन एक अपरिमेय संख्या। एक चीज तो मैं वैसे ही आपको बता देता हूँ कि जनरल की यहाँ पर तो एक्सप्लेन करके बताना पड़ेगा, लेकिन आपको पता होना चाहिए कि रूट कभी भी कोई अपरिमेय संख्या जैसे कि रूट तीन है, ठीक है, ये अगर किसी परिमेय संख्या से जुड़े, चाहे गुना हो चाहे भाग हो, कुछ भी होता है, ठीक है, उस कंडीशन में वो अपरिमेय संख्या ही कहलाता है, यानी ये पूरा अपरिमेय संख्या ही है। तो हमें यहाँ पर क्या करना है, सिद्ध करना है कि कैसे अपरिमेय संख्या है, ये तो मैंने बता दिया है, लेकिन कैसे है वो चीज़ यहाँ पर देखते हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले हम क्या करेंगे, अगर मुझे अपरिमेय सिद्ध करना है तो पहले मैं इसको परिमेय मानूंगा, तो यानी मैंने लिखा माना दो प्लस में रूट तीन परिमेय संख्या है। भाई इसको परिमेय संख्या मान लिया गया है, परिमेय संख्या। भाई इसको हमने मान लिया कि ये परिमेय संख्या है, डन, कोई दिक्कत नहीं। चलो भाई अगर मैं इसको परिमेय संख्या मान लेता हूं उसके कारण बस क्या हो जाएगा, तो इसको मैं लिख सकता हूं भाई दो प्लस में, भाई यहां पर लिखूंगा तब, तब के साथ स्टार्ट करते हैं भाई, तब दो प्लस रूट तीन जो है ये बराबर हो जाएगा पी बटे क्यू के। भाई ये किसके बराबर होगा, पी बटे क्यू के होगा, क्योंकि भाई परिमेय संख्या है तो बटे में तो होगा ही। और साथ ही साथ इसका जो क्यू है वो शून्य के बराबर नहीं होना चाहिए। और साथ ही साथ क्या है, तो और इसके बाद मैं देखता हूं तो भाई पी और क्यू जो है ये पूर्णांक होने चाहिए। भाई ये होना चाहिए क्या, पूर्णांक होने चाहिए, तथा पी और क्यू जो है ये आपका सह अभाज्य संख्या भी है, सह अभाज्य संख्या है। डन भाई, ये क्या हो रहा है, ये सह अभाज्य संख्या। सह अभाज्य मैंने बताया था अभी थोड़ी देर पहले भी, फिर से बता देता हूं। सह अभाज्य का मतलब है पी और क्यू ऐसे दो संख्या हैं जिनको कोई भी एक नंबर नहीं काट सकता, यानी कोई भी कॉमन फैक्टर नहीं है। यानी कि जैसे मैंने बताया पांच और छह, तो पांच को पांच काट सकता है, छह को दो, तीन और छह काट सकता है, यानी कोई भी ऐसी एक संख्या नहीं जो दोनों को काट दे। तो इसका मतलब ये दोनों सह अभाज्य है, दोनों साथ में अभाज्य हैं, यानी कि कोई एक कॉमन संख्या नहीं है जो दोनों को काट दे। ओके, तो ये हमने यहाँ पर लिख दिया, यानी कि पी और क्यू पूरा कट कर ही आ रखा है, पी और क्यू में कुछ कटने लायक नहीं है। चलो भाई ठीक है, अब भाई इसी में मैं क्या कर सकता हूं, तो इसमें रूट तीन को यहां रखा और इस दो को उस साइड भेज दिया, यानी पी बटे क्यू माइनस में दो किया। अब यहां पर भाई क्या है, तो ये ऊपर जाएगा, एलसीएम लिया जाएगा इसमें, तो इसको लिख सकते हैं पी माइनस में दो क्यू बटे में क्यू आ गया, बराबर में रूट तीन आ गया। अब देखो क्या चीज है भाई, रूट तीन तो हमारा अपरिमेय संख्या होता है, तो भाई क्या ये पूरा मतलब ये हो क्या रहा है, तो यहां पर मैं देख पा रहा हूं कि भाई जब पी तथा क्यू पूर्णांक है तब पी माइनस दो क्यू बटे में क्यू जो है, भाई ये जो होगा, अगर ये दो पी क्यू सब पूर्णांक है तो भाई पी बटे क्यू पूरा बटे में आ रहा है, इसका मतलब ये भी आपका परिमेय संख्या हो, तब यह परिमेय संख्या है। ठीक है भाई, तब तो ये परिमेय संख्या है, पर हमें पता है कि रूट तीन अपरिमेय है, हमें पता है कि रूट तीन अपरिमेय, तो हम क्या लिखेंगे, यह परिमेय संख्या है पर रूट तीन अपरिमेय है।
जिसके यह समान है। भाई हमने देखा ये परिमेय है, वो अपरिमेय के समान है, ठीक है, तो ये तो भाई गलत बात हो रही है। यानी हम लिखेंगे यह हमारे गलत कल्पना के कारण है, गलत कर, कल्पना के कारण हो रहा है, ये फिर कारण है, ये हमारी गलत कल्पना के कारण है। तो हम इसके बाद लिखेंगे क्या भाई, तब हम कह सकते हैं भाई, तब हम कह सकते हैं कि दो प्लस रूट तीन जो है ये आपका परिमेय संख्या है, सॉरी अपरिमेय संख्या है, ये आपका अपरिमेय संख्या है। डन, ये आपका अपरिमेय संख्या है। आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। क्वेश्चन ही यहाँ पर समाप्त होता है और उसके बाद चलते हैं नेक्स्ट पे और देखते हैं अगला बेहतरीन क्वेश्चन कैसा है। ओके, तो इसका स्क्रीनशॉट ले लो, ये भी एक मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ये भी आपके क्वेश्चन में बनते ही, मतलब आपके एग्जाम में आता ही आता है, तो भाई आना चाहिए आपको। चलते हैं नेक्स्ट पे। हाँ भाई, तो नेक्स्ट क्वेश्चन कुछ ऐसा है, तो यहाँ पर ये कह रहा है कि हरों को दो की घात m और पांच की घात n के रूप में लिखकर निम्न परिमेय संख्याओं के दशमलव प्रसार लिखिए, जहां m और n ऋणोत्तर पूर्णांक हैं, यानी कि यहाँ पर m और n जो हैं वो इनके ऋणोत्तर पूर्णांक हैं, यानी कि भाई नेगेटिव नंबर्स हैं। ओके चलो भाई, अब भाई देखो इसको मुझे सॉल्व करना है। फाइनली कहना क्या चाह रहा है, तो दशमलव प्रसार इसके लिखने हैं भाई, जो भी संख्या उसके दशमलव प्रसार लिखने हैं। तो यहां पर जैसे कि मैं फर्स्ट पार्ट की बात करता हूं तो यह है तीन बटे में आठ है। तो आठ की बात करें तो भाई मैं इसको लिख सकता हूं तीन बटे में दो की घात तीन लिख सकते हैं भाई, क्या दो की घात तीन लिखा जा सकता है। अब देखो दो की घात तीन है तो ऐसे दशमलव का प्रसार नहीं है, कैसा करना पड़ेगा, तो भाई पांच भी लाना पड़ेगा। तो जितनी संख्या दो, जितनी भी घात नीचे यहाँ पर दो पर है उतनी ही पांच पर घात होनी चाहिए। तो मैंने क्या किया, गुणे में पांच की घात तीन किया, तो भाई नीचे करोगे तो ऊपर भी करना पड़ेगा, तभी बात बराबर होगी। अब यहाँ पर भाई पचम पच्चीस पंचे एक सौ पच्चीस, एक सौ पच्चीस को जब तीन से गुना करेंगे तो कितना आएगा, तीन सौ पिचहत्तर। <coughs> भाई ऊपर गुणा क्या तीन सौ पचहत्तर, नीचे देखो क्या है, दो की घात तीन है और पांच की घात तीन है, तो इसको क्या लिख सकते हैं, तो पांच दूनी दस, दस की घात तीन, यानी एक पे तीन जीरो आ जाएगा, यानी दो और पांच का पेयर और घात तीन है तो एक पर तीन जीरो आएगा। इससे जब भाग करोगे तो तीन के बाद पॉइंट लगेगा, यानी कि आंसर आ गया zero point three seven five, यानी ये फर्स्ट पार्ट करेक्ट होता है आपका, मतलब कंप्लीट होता है, जो कि zero point three seven five आ चुका है। ओके, तो इसको हमने वैसे भाग करके नहीं देखा, डायरेक्टली यहाँ पर इस अकॉर्डिंग दो की घात पाँच, दो की दो की घात और पाँच की घात के अकॉर्डिंग कर दिया है। डन, कोई दिक्कत नहीं। स्क्रीनशॉट ले लिया होगा। चलते हैं नेक्स्ट पार्ट पे और देखते हैं अगला पार्ट क्या कहता है।
हाँ जी, तो नेक्स्ट हम यहाँ पर मैंने देखा सेकंड पार्ट, और सेकंड पार्ट कुछ ऐसा कह रहा है कि भाई तेरह बटे में एक सौ पच्चीस है, और इसमें मैं क्या लिख सकता हूँ भाई 125 के अंदर, तो 125 के अंदर मैं यहाँ पर लिख सकता हूँ तेरह बटे में ये पाँच की घात तीन लिखा जा सकता है। भाई पाँच अब पाँच हम पच्चीस, पच्चीस पंचे एक सौ पच्चीस यही होता है, तो भाई ये यहाँ पर पाँच की घात तीन हो गया। अब हमें चाहिए इसके अंदर नीचे दो चाहिए, अब दो क्या तो सेम घात वाला दो चाहिए, यानी दो की घात कितनी हो जाएगी तीन, और ऊपर भी दो की घात तीन आएगी, ठीक है। अब यहाँ पर दो दूनी चार दूनी आठ, आठ को जब तेरह से गुणा करेंगे तो कितना होगा, तो आठ तीन चौबीस का चार हासिल दो, आठ एक आठ दो दस, एक सौ चार आएगा, ठीक है भाई, ये चीज आ गया, कोई दिक्कत वाली बात नहीं, चलो ठीक है। अब उसके बाद नीचे भाई पांच की घात तीन है, दो की घात तीन है, यानी इसको लिख सकते हैं क्या, एक के बाद तीन जीरो आ चुका है, यानी जैसे हमने इसको विभाजित किया तो भाई तीन जीरो है तो तीन के बाद पॉइंट आएगा, तो zero point one zero four, भाई ये चीज आ चुका है क्या, zero point one zero four, done. तो सेकंड पार्ट यहां पर कंप्लीट। अब इसके बाद आते हैं थर्ड पार्ट पे और देखते हैं तीसरा पार्ट क्या कहते हैं। तो तीसरे पार्ट के लिए कुछ ऐसा कह रहा है, सात बटे में अस्सी दिया हुआ है, तो हमने यहाँ पर लिखा भाई सात बटे में अस्सी, और सात बटे अस्सी की बात अगर मैं करता हूं तो सात तो ठीक है। अब नीचे अस्सी जो हमारे पास है, अस्सी का गुणनखंड क्या होगा, तो अस्सी के गुणनखंड के लिए मैं यहाँ पर लिखता हूं जैसे कि भाई अस्सी है, भाई दो से किया तो चालीस, भाई दो से किया तो कितना आएगा, तो ये आ जाएगा बीस, दो से किया तो दस, दो से किया पाँच, और पाँच से किया तो भाई एक आ गया, ठीक है। यानी क्या हो रहा है, तो भाई दो की घात चार और पाँच आ रहा है, यानी कि मैंने लिख दिया भाई दो की घात चार है गुणे में पाँच है, भाई ये आ गया। ओके, हमें क्या करना है, तो हमें इनको बराबर करना था, तो कैसे बराबर होगा, तो नीचे पाँच की घात तीन से गुना करेंगे तो ऊपर भी गुना करना पड़ेगा पाँच की घात तीन से। ओके डन। अब भाई यहां पर देख पा रहा हूं ऊपर जो है वो पांच पच्चीस पच्चीस पंचे एक सौ पच्चीस, एक सौ पच्चीस को सात से गुना करेंगे तो कितना आ रहा है, तो सात पंचे पैंतीस, और हासिल कितना आ रहा है, तो सात पंचे पैंतीस का पांच हासिल तीन, सात दूनी चौदह, पंद्रह सोलह सत्रह का सात हासिल एक आ रहा है, और सात एकम सात और एक आठ हो जाएगा, आठ सौ पिचहत्तर आ रहा है, ठीक है भाई। तो यहां पर हमने देखा ऊपर तो आठ सौ पिचहत्तर आ गया, नीचे की बात करें तो दो की घात चार है और पांच की घात भी चार ही है, एक और तीन चार होता है, ठीक है, पांच की घात भी चार ही है, यानी एक के बाद चार शून्य आ जाएंगे, और चार शून्य आते ही ये कितना आ गया, तो ये आ गया जीरो पॉइंट में आठ सात पांच, सॉरी भाई चार शून्य मतलब जीरो आठ सात पांच आएगा। डन। तो ये हमारा यहाँ पर समाप्त होता है कि थर्ड पार्ट कंप्लीट होता है। आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हो। फिर हम चलेंगे चौथे पार्ट पर और देखेंगे चौथा पार्ट क्या कहता है। ओके चलो भाई देखते हैं। हाँ जी, तो फोर्थ पार्ट की अगर मैं बात करता हूं यहां पर, तो ये कुछ ऐसा कह रहा है कि भाई एक चार पांच आठ आठ छः दो पांच, छः दो पांच, ये चीज आ गया। डन। अब इसको अगर मैं सॉल्व करता हूं तो ये कैसे होगा, तो भाई एक चार पाँच आठ आठ तो है ही, और यहाँ पर ये पाँच का तो पाँच पच्चीस छः एक सौ पच्चीस और छः सौ पच्चीस, यानी कि पाँच की घात चार है भाई, ये पाँच की घात चार हो गया। तो हमें यहाँ पर दो की घात चार भी लाना है, जिससे यहाँ पर भी गुणा करना पड़ेगा।
ओके डन, चलो ठीक है। अब भाई यहाँ पर हम देख पा रहे हैं दो दूनी चार दूनी आठ दूनी सोलह, सोलह आ गए। तो यानी कि भाई इसको सॉल्व करने के लिए हम क्या करेंगे, एक चार पाँच और क्या है हमारे पास, अ, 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 अच्छा क्या करते हैं, कुछ चीज़ें काट दे क्या, तो नहीं नहीं कटेगा नहीं, कोई बात नहीं। आठ और आठ कर दिया और इसको सोलह से गुणा कर दिया। अब सोलह से जैसे ही हम गुणा करेंगे तो कितना आएगा, तो यहाँ पर मैं देख सकता हूँ सोलह अट्ठे कितना होगा, तो सोलह अट्ठे की बात की जाए तो आठ दस से आठ छः अड़तालीस, यानी कि भाई एक सौ, एक सौ अट्ठाईस आ गया। ठीक है भाई, एक सौ अट्ठाईस, सोलह अट्ठे एक सौ अट्ठाईस का आठ हासिल बारह आ रहा है। फिर सोलह अट्ठे कितना होगा, तो भाई ये भी एक सौ अट्ठाईस होगा, और एक सौ अट्ठाईस में जब बारह जोड़ेंगे तो भाई तीस चालीस, एक सौ चालीस होगा, एक सौ चालीस का जीरो हासिल कितना होगा, तो चौदह हो जाएगा, हासिल चौदह हो जाएगा। सोलह पंचे अस्सी और चौदह कितना हो, चौरानवे का चार हासिल कितना आ रहा है, तो नौ। सोलह चौके चौंसठ, चौंसठ और नौ कितना होगा, चौंसठ नौ तिहत्तर होगा, तिहत्तर का तीन हासिल सात आ गया। अब सोलह एकम सोलह और सात की बात जोड़े तो कितना होगा, तो भाई ये हो जाएगा छः छः बारह तेरह, यानी कि भाई ये हो जाएगा सोलह कम सोलह और सात तेईस आ जाएगा। भाई ये इतना आ चुका है। ओके, तो यहाँ पर भाई मैंने इसको लिख दिया है कि दो तीन तीन चार शून्य आठ और इसके नीचे में आ जाएगा भाई दो और पाँच है, यानी कि दो पाँच की घात कितनी है, चार चार है, यानी एक के बाद चार शून्य आ जाएगा। तो चार के बाद पीछे से पॉइंट लगाएंगे तो भाई ये आ रहा है तेईस दशमलव तीन चार जीरो आठ, भाई ये इसका आंसर आ गया। डन, कोई दिक्कत नहीं। स्क्रीनशॉट ले लो उसका कि हाँ ये चौथा पार्ट भी कंप्लीट होता है। उसके बाद हम चलेंगे पांचवें पार्ट पे और देखेंगे पांचवा पार्ट क्या कहते हैं। ओके चलो भाई देखते हैं। हाँ भाई, तो पांचवें पार्ट की बात करें तो ये है एक सौ उनतीस बटे में भाई दो की घात दो है और गुने में पांच की घात सात है। अब इसको कैसे सॉल्व किया जाए, तो यहां पर देखो हम देख सकते हैं दो की घात दो है और ये पांच की घात सात है, यानी कितना ज्यादा है, तो वही दो की घात पांच ज्यादा है, यानी कि मुझे यहां पर दो की घात पांच से गुना करना पड़ेगा और यहां भी दो की घात पांच से गुना करना पड़ेगा। दो की घात पांच होता क्या है, तो दो दूनी चार दूनी आठ दूनी सोलह दूनी बत्तीस, बत्तीस होता है। तो यहां पर हमें क्या करना है, बत्तीस को एक सौ उनतीस से गुणा करना है, भाई एक सौ उनतीस को बत्तीस से गुना करना है, तो नौ दूनी अठारह का आठ हासिल एक आएगा, दो दूनी चार और एक पांच आएगा, ठीक है, दो एकम दो आएगा, ठीक है। अब भाई तीन से करें, तीन तीन सत्ताईस का सात हासिल दो आ रहा है, अब भाई तीन दूनी छः सात आठ आ गया और तीन एकम तीन आ गया, और भाई यहां से आठ है, सात पांच बारह का दो हासिल एक आ रहा है, और आठ दो दस ग्यारह का एक हासिल एक आ रहा है, यानी चार आ गया, यानी कि भाई इसे कहा जा सकता है ऊपर जो आ गया है भाई चार हजार एक सौ अट्ठाईस आ गया है। और बटे में कितना है, तो भाई दो की घात भी सात है और पांच की घात भी सात है, यानी एक के बाद सात जीरो लगा दो, भाई ये चीज आ गया। और इसको अगर सात जीरो लगाओगे तो भाग करोगे तो भाई आएगा क्या, जीरो पॉइंट में दो तीन तीन जीरो और चार एक दो आठ, भाई ये सात आ गया, ठीक है। तो ये इसका आंसर आ चुका है किसका, फिफ्थ पार्ट का। तो यहां पर हमने देख लिया कि कैसे हम सात दशमलव निकाल पा रहे हैं। ओके भाई कैसे हम सात दशमलव निकाल पा रहे हैं। एक चीज हमने सब सब में कॉमन देखा कि नीचे कभी किसी के अंदर भी दो और पांच के अलावा कुछ भी नहीं आया। अगर दो और पांच के अलावा कुछ भी तीसरी संख्या आती तो वो कभी भी शांत नहीं होता, वो अशांत होता और वो रिपीटेड जैसा चलता ही जाता, चलता ही जाता, वैसा होता। ओके, तो इसी के साथ ये क्वेश्चन यहां पर समाप्त होता है और इसी क्वेश्चन के साथ हमारा आज का सेशन भी समाप्त होता है, जिसमें हमने इस चैप्टर के सारे कॉन्सेप्ट को देख लिए हैं और इस चैप्टर से जितने भी रिलेटेड क्वेश्चंस आपके बनते हैं, जिस जिस टाइप के बनते हैं, वो सारे के सारे हमने यहाँ पर डिस्कस किए हैं। यानी अगर आपने इस चैप्टर को फुल्ली देख लिया है, यानी अब आपको कोई दिक्कत नहीं आने वाली इस चैप्टर में। और इसी तरह के हम आगे भी चैप्टर लाने वाले हैं, यानी नेक्स्ट चैप्टर भी इसी तरह के आने वाले हैं और उसमें भी हम ऐसे ही सारे बेहतरीन क्वेश्चन और उसके ऑल कॉन्सेप्ट कंप्लीट करेंगे। तो सेशन को अपने फ्रेंड सर्कल में दोबारा से शेयर कर देना भाई, जरूर शेयर कर देना, जिससे भाई उनको इसका फायदा मिल पाए। डन। तो भाई इसी के साथ करते हैं आज के सेशन को समाप्त। और इसके बाद फाइनली आपको बताना चाहता हूं मैग्नेट ब्रेन के बारे में। तो जैसा कि आप लोगों को पता ही भाई, मैग्नेट ब्रेन एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जो आपको प्रोवाइड करता है केजी से ट्वेल्थ क्लास तक के सभी विषयों के कंप्लीट वीडियो कोर्स, और वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट। और ऐसा नहीं कि भाई एक चैप्टर है, दो चैप्टर फ्री और उसके बाद भाई पैसा, तो भाई ऐसा यहाँ कुछ नहीं है। यहाँ पर मिलता है बेस्ट क्वालिटी कंटेंट और कंप्लीट कंटेंट, आपसे किसी तरह का कोई भी चार्ज नहीं लिया जाता। जैसे कि देख पा रहे हो, वॉच हंड्रेड परसेंट फ्री और हाई क्वालिटी एजुकेशन। यहाँ पर हिंदी मीडियम की बात किया तो सातवीं से बारहवीं कक्षा तक सभी विषय वो भी आपके लिए ऑलरेडी अपलोडेड है, यानी आपके CBSE, UP board, Bihar board या फिर NCERT से रिलेटेड कोई भी बोर्ड होते हैं, ठीक, जैसे कि आपका एमपी बोर्ड है, चाहे राजस्थान बोर्ड है, चाहे झारखंड बोर्ड है, कोई भी है, वो सारे के सारे यहाँ पर कवर करवा दिए गए हैं। उसके लिए आप इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है प्लेलिस्ट की, उस पर क्लिक करके सारी वीडियोस आप देख सकते हो। ओके, और साथ ही साथ कॉम्पिटेटिव लेवल के एग्जाम यानी कि एनटीएसई, ओलंपियाड, सीयूटी जैसे, इनकी भी प्रिपरेशन यहाँ पर करवाई जाती है, उसको भी आप बेहतरीन तरीके से कर सकते हो। डन, कोई दिक्कत नहीं। चलो भाई, तो भाई और साथ साथ में स्पोकन इंग्लिश भी अवेलेबल है, ये भी आपके लिए फैसिलिटी, अगर स्पोकन इंग्लिश इंग्लिश सीखना चाहते हो तो उसके लिए भी आपकी पूरी सीरीज अवेलेबल है। और ये सारी चीज़ आप हमारे यूट्यूब पर तो देख ही रहे हो, उसके साथ साथ आप हमारे वेबसाइट www.magnetbrains.com या फिर एक मोबाइल एप्लीकेशन मैग्नेट ब्रेन्स, उस पर ये पूरा कोर्स बिल्कुल सिस्टमेटिक और अरेंज फॉर्म में देख पाओगे और वहां से पढ़ पाओगे। डन। और ऐसा नहीं उसके लिए चार्ज है तो नो, कोई चार्ज आपको नहीं पे करना। डन। तो इसी के साथ करते हैं आज के सेशन को समाप्त। अगर वीडियो आपको अच्छी लगती है तो आप इसे लाइक कीजिए, न्यू है तो सब्सक्राइब कीजिए और शेयर तो आप करते रहिए। Okay bye, thank you.